हेलो फ्रेंड्स, ExcelAnkush में आप सभी का स्वागत है। तो मैं आपको बता दूं कि सॉर्ट एंड फिल्टर सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एक ऑप्शन है और इसके बेसिस पे आप बड़े इंफॉर्मेशन, बड़े डेटाबेस में से क्विकली data को शॉर्ट और फिल्टर कर सकते हैं। तो शॉर्ट क्या होता है और फिल्टर क्या होता है, इन दोनों को क्यों साथ में ऐड किया गया है और इनका क्या यूजेस है, तो स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे सारे ऑप्शंस को। तो sort and filter, sort means simply होता है कि data को अरेंज करना अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। अगर आपका अल्फाबेटिकल data है, अगर आपका नंबर data है, न्यूमेरिकल data है, तो आप उसको स्मॉलर टू लार्जेस्ट या लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट वैल्यू में चेंज कर सकते हैं। इट मीन्स कि सपोज आपको प्राइस चेंज करना है हाईएस्ट टू लोएस्ट, तो आप उसको कर सकते हैं शॉर्ट की मदद से। और अगर आपको लोवेस्ट टू हाईएस्ट चाहिए तो आप उसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। सपोज मुझे चेक करना है कि हाईएस्ट sale सबसे ज़्यादा किसने किया है, तो यहाँ पर मैं उसको शॉर्ट करके चेक कर सकता हूँ। देन मुझे फाइंड करना है कि इस रीजन में टोटल कितना सेलिंग हुआ है, किस किस एम्प्लॉय ने सेलिंग किया है, तो उसके लिए आपको फिल्टर करना होगा। तो फिल्टर सिंपली data को कैटेगराइज करके आपको शो करता है ताकि आप कैटेगरी व्यू में data को शो कर सके और एक आइडेंटिफाइड रिजल्ट आप फाइंड कर सके अपने प्रोडक्टिविटी लेवल को इंक्रीज करने के लिए। और ये आपको क्विक एंड इजी सर्विस देता है जिसके थ्रू आप इंफॉर्मेशन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका पहला जो स्टेप है इसके लिए आपको हेडिंग्स को सिलेक्ट करना होता है। हेडिंग सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सॉर्ट एंड फिल्टर ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर फिल्टर का एक ऑप्शन होता है, बस इस फिल्टर के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप फिल्टर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सारे फील्ड्स जो हैं, फील्ड्स यानी कि ये जो हेडिंग्स होते हैं इसको आप फील्ड बोलते हैं। तो जैसे ब्रांच ये एक फील्ड है जिसके बगल में एक फिल्टर एरो सेट हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्टर बटन, फिल्टर एरो हम इसको बोलते हैं, जिसकी हेल्प से आप शॉर्ट और data को फिल्टर कर सकते हैं। तो मैंने जैसा कि बोला, मैं आपको बताता हूँ उसके अकॉर्डिंग। सपोज यहाँ पर आपके पास मल्टीपल ब्रांचेज है, ठीक है। अब मुझे सारे ब्रांचेज का लिस्ट नहीं चाहिए, मुझे केवल आगरा ब्रांच में क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ है वो सारा चीज चेक करना है। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, इस ब्रांच वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा और इस सेलेक्ट ऑल ऑप्शन को मैं अनचेक कर दूंगा। जैसे ही मैं इसको अनचेक करूंगा सारे ऑप्शन अनचेक हो जाएंगे। अब आपका कंडीशन क्या था कि आपको आगरा का रिजल्ट को देखना था, तो मैं आगरा को सेलेक्ट करूंगा। अब देखिए यहाँ पे इन सारे ऑप्शंस में केवल आगरा एक्टिव है, देन ओके करूंगा तो जितने भी आपके एक्स्ट्रा एक्टिविटीज थे वो सारे हाइड हो जाएंगे, वो डिलीट नहीं हुए, वो हाइड हो गए हैं। और आपका एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन आपके कंडीशन के बेसिस पे ये आपको तुरंत आइडेंटिफाई करके कैटेगराइज करके आपको शो करेगा, ताकि आप अपने इंफॉर्मेशन के बेसिस पे इवैल्यूएशन कर सके। तो इस तरह से आप data को फाइंड कर सकते हैं और data को फाइंड करना बहुत ही ईजी और बहुत ही सिंपल ऑप्शन होता है। तो आप इस तरह से उसको यूज़ करें और देखें कि कैसे आप data को फिल्टर कर सकते हैं।
चलिए तो इस तरह से जैसे कि मैंने आगरा फिल्टर किया, अब मैं सेलेक्ट ऑल करके ओके करूंगा तो ये सारा एक्टिविटीज़ को वापस ला देगा। देन उसी तरह से मुझे डिपार्टमेंट में सपोज आर एन डी डिपार्टमेंट का और फाइनेंस डिपार्टमेंट दोनों का मुझे रिजल्ट चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, सेलेक्ट ऑल को अनचेक करूंगा। देन मैं फाइनेंस और आर एन डी दोनों को सेलेक्ट करूंगा। अगर आपको सिंगल एक्टिव करना है तो सिंगल एक्टिव कर सकते हैं या फिर आप मल्टीपल भी एक्टिव कर सकते हैं, जो वन टाइम में आपको मल्टीपल रिजल्ट शो करेगा। देन ओके कर दीजिए। तो देख पा रहे हैं आप यहाँ पे आर एन डी और फाइनेंस आपका दोनों का data शो कर रहा है। देन सपोज आपको चेक करना है कि प्राइस जो है वो अप टू डाउन होना चाहिए या डाउन टू अप होना चाहिए, तो आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे, smallest to largest then largest to smallest option है, क्लिक कर देंगे, उसके अकॉर्डिंग आपका data चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे हाईएस्ट टू लोएस्ट वैल्यू में चेंज हो गया। या फिर आप सपोज क्वांटिटी को देखना चाहते हैं कि हाईएस्ट टू लोएस्ट क्वांटिटी, तो मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूंगा, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट कर दूंगा, तो सबसे हाईएस्ट क्वांटिटी 400 है, सबसे लोएस्ट क्वांटिटी 100 है, जो कि आगरा में अवेलेबल है। तो इस तरह से आप पर्टिकुलर डिटेल्स फाइंड कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। देन आपको इसको नॉर्मल करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, शॉर्ट ऑप्शन में जाना और यहाँ पर क्लियर ऑप्शन होता है, इसको क्लियर कर देना है, तो ये फिर से आपका डिटेल्स को एज इट इज प्रेजेंट कर देगा। तो इस तरह से आप सिंपली data को क्या कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, कैटेगराइज व्यू में रिजल्ट देख सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप सेल्स report बनाते हैं या आप MARKETING report बनाते हैं तो उसका जो स्टेटमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, जिसको आपको फिल्टर करना ज़रूरी होता है ताकि आप अपने कैटेगरी व्यू में data को एनालाइज कर सके। तो इस तरह से आप फिल्टर का यूज़ करें। देन दूसरे एग्जाम्पल को हम लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक और एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल के बेसिस पे मैं आपको दिखाता हूँ सेल्स डिपार्टमेंट, जो अलग-अलग सेल्स का ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे सेल्स है, sales B, sales A, sales C। तो इसके अकॉर्डिंग मुझे data को फिल्टर करना है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इस हेडिंग को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मुझे फिल्टर ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने फिल्टर ऑप्शन पर क्लिक किया, ये ऑप्शन ऑटोमेटिक एक्टिव हो गया। देन इस ऑप्शन पर क्लिक करें और इसको हटाकर जिसका भी आपको report देखना है आप उस ऑप्शन पर चेक करेंगे, देन ओके करेंगे तो आपका देखिए सेल्स ए का जितना भी इंफॉर्मेशन है आप यहाँ पर उसको देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं कि अपने data को एनालाइज कर सकते हैं, उसको कैटेगराइज कर सकते हैं ताकि आप बेटर वे में एनालिसिस कर सके। तो इस तरह से शॉर्ट एंड फिल्टर का यूज करना और उसके बेसिस पे आप बिग बिग data को एनालाइज कर सकते हैं शॉर्ट और फिल्टर की हेल्प से। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। देन हम बात करेंगे एक न्यू ऑप्शन के, जिसके बारे में बहुत लोगों को पता नहीं होता है। जैसे सपोज मान लीजिए कि जितने भी आगरा है या फिर आपने ये ये एक्टिविटी का रिजल्ट शो कर दिया है, इसका आपने कहीं पर इंफॉर्मेशन स्टोर किया है, तो आप क्या करते हैं कि जो भी इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो जाता है, जो रीचेक हो जाता है, आप उसको क्या करते हैं, डिफरेंट कलर से हाईलाइट कर देते हैं। ठीक है, तो मैं सिंपली एग्जांपल के लिए क्या कर रहा हूँ कि कुछ ऑप्शंस को एक अलग कलर दे दे रहा हूँ। अब सपोज आपको ये चेक करना है कि जितने भी ऑप्शंस आपके चेक हो गए हैं जिसको आपने ग्रीन हाईलाइट किया है, तो आपको केवल उसका रिजल्ट दिखे और जो अन, जो अनफील्ड है यानी कि जिसको आपने चेक नहीं किया, जिसको आपने फिल नहीं किया, उसका रिजल्ट मुझे अलग से चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, आपके पास सॉर्ट एंड फिल्टर एक ऐसा ऑप्शन लेके आया है जिसके बेसिस पे आप कलरफुल डिटेल्स को भी फिल्टर कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, तो सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपके पास ऑप्शन आएगा फिल्टर बाय कलर। जैसे ही आप फिल्टर बाय कलर पे क्लिक करेंगे, आपका जो भी फिल्टर कलर होगा वो शो करेगा। अभी मैंने केवल ग्रीन से शो किया है, तो यहाँ पे देखिए ग्रीन आ रहा है और एक नो फिल आ रहा है जिसमें फिल नहीं है। तो अगर मैं नो फिल करता हूँ तो जो भी नॉन कलर वाला होगा वो सारा शो करेगा, और अगर मैं फिल ऑप्शन पर क्लिक करता हूं तो जो भी फील्ड वाला होगा वो सारा शो करेगा। तो इस तरह से आप कलरफुल एरिया को भी फिल्टर कर सकते हैं और ये बहुत ही मजेदार और इंटरेस्टिंग आपका टॉपिक है, इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने data को फिल्टर कर सकते हैं कलर सीक्वेंस के बेसिस पे भी। अगर आप दूसरे कलर को हाईलाइट कर देते हैं, सपोज मैं कुछ एरिया को किसी अदर कलर से हाईलाइट कर देता हूं तो Excel उसको कैसे रिकॉग्नाइज करेगा। तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक रिकॉग्नाइज करता है। देखिए जब आप इस पे जाएंगे तो अब आपके पास दूसरा कलर यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल्टर लिस्ट में ऐड हो गया। तो जैसे जैसे आप एक्टिविटी करते हैं, शॉर्ट एंड फिल्टर आपको क्विक एक्टिविटी को एनालाइज करने के लिए ऑटोमेटिक कैटेगरी बना के देता है, जिस पे आपको सिंपली क्लिक करना है और आप अपने क्विक रिजल्ट को देख सकते हैं और बेटर वे में एनालाइज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप शॉर्ट एंड फिल्टर का यूज करें और आगे आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे कि data टेबल पर हम कैसे वर्क करेंगे। तो thank you very much, happy learning.